namaskar dosto, मेरा नाम है हरि किशोर और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel kishor tech talk पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप l & t finance app कैसे download कर सकते हो, l & t finance का जो ऐप है वो आप कैसे download कर सकते हो और उसमें आप कैसे login कर सकते हो, ताकि दोस्तों आप भी अगर l & t finance से कोई लोन वगैरह लिए हैं या गाड़ी वाड़ी फाइनेंस कराए हैं तो आप अपने लोन का जो डिटेल है वो देख सके उस ऐप में, और आपको कब लोन भरना है, कितना भरना है, आप अपना लोन अकाउंट नंबर उसमें देख सकते हो और अपना लोन स्टेटमेंट वगैरह सब कुछ उसी ऐप में देख सकते हो। तो, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और मैं आपको बताता हूं।
तो दोस्तों l & t finance का जो ऐप है उसको download करने के लिए आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में चले जाना है। तो मैं प्ले स्टोर में चला जाता हूँ। तो प्ले स्टोर में चले जाने के बाद आपको तो दोस्तों मैं अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में आ गया हूँ। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है, सर्च करना है l & t finance. जैसे L, l & t finance मैंने सर्च कर रखा था तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए दोस्तों ये l & t finance का जो ऐप है उसका नाम है planet by l & t finance. इस ऐप को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों ये ऐप मेरे में इंस्टॉल हो चुका है, तो अब इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो परमिशन है वो आपको अलाउ कर देनी है। अलाउ करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद व्हाइल यूजिंग दिस ऐप, मतलब जो परमिशन वो दे दिया, भाषा आपको इंग्लिश रखना है, इंग्लिश रख सकते हो, ये भी आपको अलाउ करना है। मैं इंग्लिश भाषा में कंटिन्यू करूँगा, आपको हिंदी रखना है तो हिंदी रख लेना। तो कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर वो देना है जो आपने l & t finance में जब लोन कराया था तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिया होगा कोई ना कोई, उसी नंबर से login करोगे तभी login होगा। तो मैं अपना नंबर डाल लेता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों मैंने अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल दिया है, आप भी अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद login पे क्लिक करना है। login पे क्लिक करने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा, जो आपके l & t finance में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा। तो ओटीपी चला गया है। अब यहाँ पर बोल रहा है एम पिन सेट करने के लिए। तो आपको जब planet by l & t finance app को login करने के लिए चार अंक का कोई पिन सेट कर लेना है, तो मैं कर लेता हूँ, जिससे कि आप ऐप में login हो सके। तो login पर क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपने l & t finance के ऐप में login हो गया हूँ। यहाँ पर सारा डिटेल मेरा आ चुका है, जो मैं लोन वगैरह लिया हूँ, हर चीज़ यहाँ पर डिटेल आ चुका है। तो इसी तरह से आप l & t finance app में login हो सकते हो, जो l & t finance company का ऐप है, planet by l & t finance. तो इसी तरह से आपका यहाँ पर ये भी दिख जाएगा कि आपके लिए और भी लोन अप्रूव्ड है कि नहीं, वो सब कुछ दिख जाएगा। यहाँ पर पेमेंट वगैरह का डिटेल भी यहाँ पर दिख जाएगा, आपका कितना पेमेंट बाकी है, आपने कितना कर दिया, सब कुछ। आपका लोन अकाउंट नंबर दिख जाएगा, ताकि अगर कई बार अकाउंट से आपका पैसा ना कटे तो आप पेटीएम फ़ोन पे कहीं से भी पे कर दो।
तो दोस्तों इसी तरह से जो l & t finance company का जो ऐप है उसको आप download करके login कर सकते हो और अपने सारे जो l & t finance loan का डिटेल है जो आप देख सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।